पहले दिन 850 लोगों ने ही खुद को किया बूस्ट। बूस्टर डोज लेने वालों ने कहा, तीसरी लहर लोगों को कम प्रभावित कर रही है क्योंकि वैक्सीन मददगार है, तीसरी डोज अवश्य लें। कोरोना से बचाव का बूस्टर डोज सोमवार से मिलना शुरू हो गया है। पहले दिन राजधानी के 18 केंद्रों पर health care worker, frontline worker व 60 प्लस आयु के गंभीर रोगियों ने टीका लगवाया। हालांकि पहले दिन उम्मीद के विपरीत शुरुआत थोड़ी फीकी रही। दिन भर में तीनों कैटेगरी में कुल 850 लोगों को ही बूस्टर यानी प्रिकॉशन डोज लगी। वहीं दिन के 12 बजे तक संख्या सिर्फ 117 रही। शुरुआत के कुछ घंटे तक गिने चुने लोग ही वैक्सीनेशन सेंटर पर नजर आ रहे थे। 11 बजे तक 27 लोगों को टीकाकरण हुआ। फिर इसके बाद रफ्तार थोड़ी बढ़ी। मोरहाबादी स्थित फुटबॉल स्टेडियम में लोगों का रिस्पॉन्स बाकी सेंटर से बेहतर दिखा। यहां दोपहर एक बजे तक 45 लोग वैक्सीनेशन करा चुके थे। इसमें सर्वाधिक संख्या 60 प्लस आयु वर्ग की ही है। इन्होंने पहले दिन काफी जागरूकता दिखाई। एयरपोर्ट से फ्लाइट की उड़ान हुई आधी, 28 की जगह 16 विमान ही उड़े। रांची रेलवे स्टेशन पर 25 की जगह 16,000 यात्रियों का आवागमन। कोरोना के बढ़ते संक्रमण ने एक सप्ताह में ही एयरलाइंस कंपनियों की हालत खस्ता कर दी है, क्योंकि यात्री नहीं मिल रहे हैं। विमान कंपनियां फ्लाइट को रद्द करना शुरू कर दिया है। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट से सोमवार को 16 विमान अप डाउन किया। पहले प्रतिदिन 8000 यात्री सफर कर रहे थे, अभी 4500 यात्री ही सफर कर रहे हैं, यानी 80% यात्रियों की संख्या में गिरावट आई है। इसमें एयरलाइंस कंपनियों का ऑपरेटिंग कॉस्ट भी नहीं निकल रहा है, इसलिए एयरलाइंस कंपनियां विमान को रद्द करना शुरू कर दिए। सोमवार को भी आज सुबह यात्री नहीं मिलने की वजह से दो विमान की सेवा रद्द कर दी गई। एयरपोर्ट अथॉरिटी के अधिकारियों के अनुसार ऐसा ही हाल रहा तो अभी और विमान रद्द हो सकते, क्योंकि एक सप्ताह पहले तक 60% यात्री की सफर कर रहे थे, अब करीब 20% यात्री सफर ही कर रहे हैं। भास्कर के खुलासे के बाद जिला प्रशासन ने बदली व्यवस्था, स्टेशन में मिले संक्रमित यात्री भेजे गए अस्पताल, एम्बुलेंस का भी इंतजाम। धनबाद स्टेशन अब कोविड जांच में संक्रमित पाए जाने पर सीधे होम आइसोलेशन पर नहीं भेजे जाएंगे।
संक्रमित यात्रियों को स्टेशन से पीजी ब्लॉक कोविड सेंटर भेजा जाएगा। रेलवे स्टेशन से संक्रमितों को एंबुलेंस से अस्पताल पहुंचाया जाएगा। अस्पताल में डॉक्टरों की जांच के बाद ही होम आइसोलेशन की सुविधा दी जाएगी और उनकी ही निगरानी में घर तक भेजे जाएंगे। सोमवार से यह व्यवस्था शुरू कर दी गई है। सोमवार को भास्कर में सिस्टम फैला रहा समाचार प्रकाशित होने के बाद जिला प्रशासन ने व्यवस्था बदली। भास्कर ने स्टेशन पर मिले संक्रमितों को जहां तहां घूमने का प्रमाण दिया है। नाबालिग ने घरवालों से की बगावत, कम उम्र में शादी करने से गुमला की इस बेटी ने किया इनकार। गुमला में एक नाबालिग ने घर वालों से बगावत करते हुए कम उम्र में शादी करने से इनकार कर दी है। छात्र ने कहा कि अभी मेरी उम्र पढ़ाई की है, पढ़ाई पूरी कर अपने पैरों में खड़ा हो जाऊंगी, तब 21 साल की उम्र में करूंगी शादी। मामला गुमला प्रखंड के तिगरा गांव की है। तिगरा गांव की ग्यारहवीं कक्षा की छात्रा ने इसकी शिकायत बाल कल्याण समिति गुमला से की है। छात्रा की शिकायत के बाद सीडब्ल्यूसी ने मामला दर्ज कर लिया। छात्रा के माता-पिता को 11 जनवरी को सीडब्ल्यूसी ऑफिस में उपस्थित होने के लिए कहा गया, जिससे आगे की कार्रवाई की जा सके। तिगरा गांव की रहने वाली नाबालिग ने माता-पिता किसान है, खेती बाड़ी कर अपने परिवार का जीविका चलाते हैं। गरीबी के कारण उन्होंने अपनी बेटी की शादी गुमला के एक युवक से तय कर दी है और शादी करने के लिए तैयारी कर रहे हैं। जब झूमू की बेटी को पता चला कि उसकी शादी होने वाली तो उन्होंने अपने ही घर वालों से बगावत कर दी। उन्होंने अभी शादी इनकार कर दी और इसके बाद भी परिजन तैयार नहीं हुए तो सोमवार को गुमला स्थित सीडब्ल्यूसी ऑफिस पहुंच गई। उन्होंने माता-पिता द्वारा जबरन कम उम्र में शादी करने की जानकारी दी। इस संबंध में नाबालिग बेटी की पिता ने कहा कि गरीबी के कारण बेटी की शादी तय कर रही थी, लेकिन बेटी शादी करना नहीं चाहती, अब भी, भी वह पढ़ना चाहती, इसलिए मैंने निर्णय लिया है, बेटी जब बालिग होगी तब उसका शादी कराई जाएगी। 11 जनवरी से झारखंड के सभी जिलों में होगी बारिश। राजस्थान और मध्य प्रदेश के रास्ते पश्चिमी विक्षोभ झारखंड पहुंच गया है। रविवार की देर शाम राज्य के कई जगहों पर बारिश हुई है। वहीं 11 जनवरी से पूरे राज्य में हल्के से मध्य दर्जे की बारिश की संभावना मौसम केंद्र ने जताई। इस दौरान ओलावृष्टि की भी बात कही गई है। मौसम केंद्र रांची के प्रभारी अभिषेक आनंद ने अगले पाँच दिनों के मौसम पूर्वानुमान के बारे में बताते हुए कहा कि 10 जनवरी को राज्य के उत्तरी और मध्य भाग में हल्के से मध्य दर्जे के बारिश और गरज के साथ वज्रपात होने की संभावना जताई। वहीं 11 जनवरी को राज्य के सभी स्थानों पर हल्के से मध्य दर्जे की बारिश और गरज के साथ वज्रपात की चेतावनी जारी की है। साथ ही ओलावृष्टि की भी बात कही गई, खासकर पश्चिमी और मध्य भाग में ओलावृष्टि की संभावना है। श्री आनंद ने कहा कि 12 और 13 जनवरी को भी राज्य के सभी स्थानों पर हल्के से मध्य दर्जे की बारिश हो सकती है। वहीं 14 जनवरी से बारिश में कुछ कमी के साथ राज्य में कुछ स्थानों पर हल्के से मध्य दर्जे की बारिश की संभावना जताई। वहीं 15 जनवरी तक राज्य में आंशिक बादल देखने को मिलेंगे और कुछ जगहों पर छिटपुट बारिश की भी संभावना है। 16 जनवरी से आसमान साफ हो जाएगा, हालांकि सुबह में धुआं और कोहरा रहेगा। मकर संक्रांति पर बाबा मंदिर में संभावित भीड़ को लेकर डीसी ने तैयारियों का लिया जायजा। नौ वर्ष के बाद अब मकर संक्रांति पर बाबा वैद्यनाथ मंदिर में आने वाली संभावित भीड़ के मद्देनजर डीसी मंजूनाथ ने तैयारियों का जायजा लिया। उन्होंने सभी संबंधित अधिकारियों को निर्देश दिया कि श्रद्धालुओं की सुविधा, सुरक्षा व सुगम जल अर्पण का पुख्ता इंतजाम करें। जो लोग भी बाबा मंदिर आएंगे बिना कोविड डबल डोज प्रमाण पत्र के प्रवेश नहीं कर पाएंगे, साथ ही बिना मास्क के भी प्रवेश नहीं मिलेगा। इसलिए सभी अधिकारी प्रमाण पत्र और मास्क जांच सख्ती से करेंगे ताकि जो भी श्रद्धालु आए और देवघर के लोग जो उनकी सेवा में रहे उन्हें भी कोविड के नए वेरिएंट से सुरक्षा मिल सके। डीसी ने इस दौरान मंदिर में मौजूद पुरोहित समाज और श्रद्धालुओं को कोविड गाइडलाइन का अनुपालन कर इस संक्रमण से बचाव की अपील की। उन्होंने मंदिर और आसपास के इलाके में साफ कर विशेष ध्यान रखने का निर्देश दिया। विधि व्यवस्था व सुरक्षा व्यवस्था के साथ मंदिर आसपास के क्षेत्रों में तैनात दंडाधिकारियों व सुरक्षा बलों के जवानों से बातचीत करते हुए डीसी ने कहा कि 14 जनवरी को मकर संक्रांति के अवसर पर श्रद्धालुओं के साथ नम्रतापूर्वक व्यवहार करें, पूरी सतर्कता और सावधानी के साथ अपने प्रतिनियुक्त स्थलों पर एक्टिव रहे। इस दौरान मंदिर प्रबंधक रमेश प्रियहस्त एपीआरओ के अलावा मंदिर में प्रतिनियुक्त दंडाधिकारी व पुलिस अधिकारी मौजूद थे।